नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का मेरा विषय है कर्क लग्न में राहु केतु का राशि परिवर्तन। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि 7 मार्च 2019 से राहु व केतु अपनी राशि बदल रहे हैं। अगस्त 2017 में राहु व केतु ने जो है कर्क व मकर राशि में प्रवेश किया था और अब जो है 7 मार्च 2019 को राहु तो जो है वो कर्क से मिथुन राशि में जा रहे हैं और केतु जो है वो मकर से धनु राशि में जा रहे हैं। आइए ये राहु व केतु कर्क लगन वाले जातकों को क्या फल देंगे, इसका विचार हम करते हैं। सबसे पहले जैसे मैंने अपने पहले वीडियो में बताया था कि हम विचार करते हैं कि राहु व केतु कुंडली के किस भाव में कौन सा फल देते हैं, उसके अकॉर्डिंग पता लगेगा कि किस लगन में उनका कौन सा फल आया। आइए सबसे पहले हम कर्क लगन की कुंडली देखें। इस कुंडली के पहले भाव में चार नंबर की राशि लिखी है। चार नंबर की राशि का मतलब हुआ कर्क राशि और इस राशि का स्वामी है चंद्रमा। तो ये यहाँ पे जो चार नंबर की राशि लिखी है इसलिए कर्क लगन की कुंडली है। दूसरे भाव में सिंह राशि है, तीसरे भाव में कन्या राशि, चौथे भाव में तुला राशि, पंचम भाव में वृश्चिक राशि, छठे भाव में धनु राशि, सप्तम भाव में मकर राशि, अष्टम भाव में कुंभ राशि, नवम भाव में मीन राशि, दशम भाव में मेष राशि, एकादश भाव में वृषभ राशि और द्वादश भाव में मिथुन राशि। तो ये तो है कर्क लगन की कुंडली। अब हम देखें कि इसमें राहु केतु कब फल दे सकते हैं। तो मैं आपको सबसे पॉजिटिव बात बताऊं, वो कौन से पॉजिटिव जगह होती है जहाँ राहु केतु बहुत बढ़िया फल देते हैं। वो वो भाव होते हैं, या तो राहु और केतु तीसरे भाव में हो, या वो छठे भाव में हो, या वो ग्यारहवें भाव में हो। तो आइए मैं आप देखिए कि मैंने इसमें राहु केतु लिखे हैं। केतु लिखे हैं मैंने धनु राशि में छठे भाव में और राहु लिखे हैं द्वादश भाव में मिथुन राशि में। इसका मतलब जो तीन अच्छे खासे घर होते हैं, तीसरा, छठा और ग्यारहवां, जिसमें राहु हमेशा फल देते हैं, उसमें से राहु और केतु को अगर देखें तो केवल केतु जो है वो छठे भाव में बैठे हैं। इसका मतलब कर्क लगन वालों के लिए ये जो राहु केतु का गोचर है फिफ्टी परसेंट पॉजिटिव है, क्योंकि इसमें राहु उतने पॉजिटिव नहीं है जितने केतु पॉजिटिव निकल के आए हैं। तो आइए हम सिरे सिरे से बात करें कि एक एक चीज के बारे में बात करें कि राहु केतु आपको क्या क्या फल देने वाले हैं। सबसे पहले तो बात देखिए कि जो कर्क कर्क लगन के लोग थे उनके राहु व केतु के अक्ष में जो है उनका लगन बैठा हुआ था, यानी कर्क राशि में राहु चल रहे थे और मकर राशि में केतु चल रहे थे। ये ऐसी स्थिति है जब पति पत्नी में आपस में भ्रम हो जाते हैं, मतभेद पैदा हो जाते हैं, वो एक दूसरे को समझने नहीं, समझना नहीं चाहते, एक दूसरे के साथ रहना नहीं चाहते, क्योंकि ये स्थिति ये नहीं है कि हमेशा ऐसी स्थिति होती है, पर यह स्थिति इस समय ऐसी बनी हुई थी क्योंकि कर्क राशि में राहु शत्रु क्षेत्री थे और मकर राशि में केतु शत्रु क्षेत्री थे। अब अगर कोई ग्रह एक तो पापी हो और दूसरा शत्रु क्षेत्री भी हो तो वो दूसरा डबल नेगेटिव हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में मेरे पास काफ़ी ऐसे लोगों के फ़ोन आए कि मैम हमारे कर्क राशि है या कर्क लगन है और हमारे पति पत्नी में आपस में लड़ाई झगड़ा हो रहा है पिछले डेढ़ साल से। तो उनके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी की सूचना कि अब उनके वैवाहिक जीवन में खुशियाँ आने वाली हैं, क्योंकि सबसे पहली बात कि सिर्फ राहु और केतु जो हैं उनके लगन से हट गए।
राहु जो बारहवें भाव में चला गया और केतु जो है छठे भाव में आ गया। तो इस प्रकार हम देखें कि आपको कर्क लगन वालों को इस गोचर परिवर्तन से क्या लाभ मिलने वाला है। पहला लाभ देखिए, वैवाहिक जीवन में आएंगी खुशियां। दूसरा, व्यापार में लाभ होगा क्योंकि केतु आपके छठे भाव में आ गया, आपको धन से संबंधित लाभ देगा क्योंकि केतु की दृष्टि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, केतु की दृष्टि धन भाव पर होगी। केतु यहाँ पे धनु राशि में अपनी उच्च राशि में बैठ के धन भाव को दृष्टि देगा तो आपको अचानक ही लाभ की प्राप्ति होगी। व्यापार में नए नए आपके लिए रास्ते खुलेंगे और आपका काम आगे बढ़ेगा। व्यापार में लाभ होगा, धन का लाभ होगा। स्वराशि का केतु यहाँ बैठा हुआ है, अपनी उच्च राशि में बैठा है और आगे चलकर स्वराशि के गुरु के साथ जब गुरु मार्च 28 मार्च 20 अप्रैल तक यहाँ रहेंगे, उसके बाद 15 नवंबर 2019 के बाद यहाँ रहेंगे, तो स्वराशि का जब गुरु केतु के संग युति बना लेगा तो ये युति ऐसी है कि आपके शत्रुओं का बिल्कुल नाश हो जाएगा। आपका कोई कोर्ट केस चल रहा हो, किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम चल रही हो, तो शत्रु जो है वो आपका 2019 में आपके सामने झुक जाएंगे एकदम। ये स्थिति आपको बिल्कुल जीत की ओर ले जा रही है क्योंकि स्वराशि के ग्रह के साथ जब केतु की युति होती है तो ऐसा योग निर्मित होता है कि शत्रुओं का नाश हो जाता है, शत्रुओं का नाश हो जाएगा। उधर देखिए राहु, राहु चला गया बारहवें घर में। बारहवें घर से विचार करते हैं या तो खर्चों का या यात्राओं का। तो ये बात तय है कि जो जातक कर्क लगन के विदेश यात्रा की प्लानिंग, प्लानिंग कर रहे थे उनके लिए यात्रा का समय आ गया कि मार्च 19 के बाद वो विदेश जा सकते हैं और राहु उनको विदेश ले जाने में सक्षम है। यहाँ पे देखिए राहु मिथुन राशि में है, उच्च का है और उच्च के ग्रह की बात होती है वो आपको हमेशा आपका भाग्योदय करता है। तो ऐसी स्थिति में राहु अचानक ही आपके सामने ऐसी ऑप्शन ला सकता है कि आप बाहर चले जाएं और वहां आपका कोई बहुत बड़ा भाग्योदय की स्थिति बन जाए। तो यहाँ की राहु की पॉजिटिव बात आ गई। दूसरी एक बात और निकल के आ रही है, क्योंकि केतु आपके छठे भाव में बैठे हैं उच्च के, तो अगर आप कोई व्यापार करते हैं, जैसे कोई डॉग बिजनेस करते हैं या जानवरों का व्यापार करते हैं, मछलियों का फिश बिजनेस करते हैं, तो मधुमक्खी पालन करते हैं, तो इस तरह का अगर कोई व्यापार करते हैं तो आपको फायदा होगा क्योंकि केतु की पोजीशन बहुत अच्छी है। तो अगर आप जानवरों का कोई व्यापार करते हैं तो आपको उसमें फायदा होने की स्थिति बनी हुई है। तो ये तो सारी पॉजिटिव चीज़ें आ गई कि कर्क लगन वालों को राहु केतु का जो गोचर बदल रहा है उसमें क्या क्या पॉजिटिव मिलेगा। वैवाहिक जीवन की खुशियाँ, व्यापार में लाभ, धन लाभ, शत्रुओं का नाश, विदेश यात्रा और पशुओं के व्यापार से लाभ। अब हम देखते हैं कि कर्क लगन में राहु केतु का जो गोचर है इसमें आपको माइनस पॉइंट क्या है। पहली माइनस पॉइंट यह है कि क्योंकि केतु आपके छठे भाव में आ गया और राहु बारहवें घर में आ गया, तो ऐसी स्थिति में जिन जातकों को कुछ भूत बाधा या प्रेत बाधा की शिकायत रहती है वो इस समय कुछ परेशान से रहेंगे। उनको कुछ ऐसा भूत प्रेत बाधा का मतलब है उनके ऊपर कुछ नज़र का प्रभाव ज़्यादा होगा, कभी वो बहकी बहकी सी बातें करेंगे क्योंकि उनको ऊपर राहु का गोचर माइनस हो रहा है, केतु का गोचर भी ऐसा हो रहा है कि जो उनकी हेल्थ को इफेक्ट करेगा। इसके अलावा क्योंकि हम छठे भाव से मामा या मौसी का विचार करते हैं और यहाँ पर केतु आ गया, अब केतु क्या करता है, आपकी वाणी भाव को देख रहा है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, वाणी भाव को देख रहा है और मामा मामा या मौसी के भाव में बैठा है, यानी आपकी मामा या मौसी से लड़ाई हो सकती है। तो एक, एक डेढ़ साल ऐसा है कि आपको ऐसा होगा कि आप कभी जाएं और आपको लगे कि हमारे मामा ने या हमारी मौसी ने हमारा अपमान कर दिया, क्योंकि ये कराने में केतु सक्षम है। इसके अलावा ये होगा कि आपकी थोड़ी झगड़ा करने की प्रवृत्ति इस आने वाले डेढ़ साल में बढ़ जाएगी। अचानक ही कोई बात होगा तो आप उत्तेजित हो जाएंगे और आप लड़ने झगड़ने को राजी हो जाएंगे। इसके अलावा क्योंकि राहु बारहवें घर में बैठा है तो खर्चे खूब कराएगा। खर्चे आपके घूमने से संबंधित हो सकते हैं, लग्जरी सामानों में हो सकते हैं, क्योंकि राहु हमेशा बड़े खर्चे कराता है और वो खर्चे भी ऐशो आराम के कराता है। साथ ही राहु जो है बारहवें घर में बैठ के चिंताएं बहुत देता है, बात बात में चिंताएं होती हैं। एक बात और, राहु की दृष्टि आपके पैर के भाव पे पड़ रही है तो आपकी स्थिति ऐसी है कि पैरों में अगर कोई एक्सीडेंट वगैरह की घटना घटती है तो आपके पैरों में चोट लगने की संभावना ज़्यादा बनी हुई है। इसके अलावा एक विशेष बात यह होगी कि राहु आपके शैया भाव में बैठा है। यहाँ से विचार करते हैं शैया भाव का, यानी ये आपकी कुंडली का बेडरूम है। तो क्या होगा, पति पत्नी में जब भी अब लड़ाई होगी, लड़ाई तो होगी, और वो लड़ाई की वजहदारी ये होगी कि वो लड़ाई हमेशा रात के समय होगी, और रात के समय जब आप बेडरूम में आएंगे उसमें आने के बाद ही आपकी लड़ाई शुरू होगी, दिन में आपकी लड़ाई नहीं होगी, रात के समय लड़ाई होगी। ये राहु की खासियत है कि सारी प्रॉब्लम रात को खड़ी करता है जब शैया भाव में रहता है। तो कई लोग ऐसा महसूस करेंगे, यार गोचर तो ठीक हो गया, कर लगन से राहु केतु का छट गया, पर सब कुछ ऐसा ही रहा। तो ये स्थिति ऐसी है कि राहु आपकी लड़ाई तो कराएगा और वो भी रात के समय कराएगा। ये स्थिति निकल कर आई। इस प्रकार मैंने आपको बताया कि कर्क लगन के जातकों के लिए राहु केतु का गोचर व्यापार में लाभ, धन लाभ, शत्रुओं का नाश, विदेश यात्रा, और वहीं मामा व मौसी से अपमान, झगड़ालू स्वभाव, अधिक खर्चा व चिंताग्रस्त। इस प्रकार मैंने आपको बताया कि कर्क लगन के जातकों को जो 7 मार्च 2019 से राहु केतु का राशि परिवर्तन हो रहा है वो उनको क्या फल देने वाला है। इसके साथ ही मैं अपना वीडियो समाप्त करने से पहले उन सभी दर्शकों से प्रार्थना करती हूँ जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा कि कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।